हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Colourful Study के इस यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं कि voice क्या होती है और वो कितने टाइप की होती है और क्या-क्या, कौन-कौन सी voice किस-किस टेंस के फॉर्म में हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आज हम बहुत ही शॉर्ट और सिंपल तरीके से voice देखेंगे। आपको अगर थ्योरी पढ़ना है या इसके बारे में डिटेल नॉलेज लेनी है तो आप किसी अदर सोर्स पे जा कर के उसको डिटेल में पढ़ सकते हो। हालांकि आपको जो भी एग्ज़ाम में क्वेश्चंस आते हैं तो वो सिर्फ सेंटेंस को चेंज करने के लिए आते हैं, तो हम लोग डायरेक्ट सिर्फ बेसिक देखकर ये देखेंगे कि कैसे हम लोग एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में एक्टिव टू पैसिव या फिर पैसिव से एक्टिव में सेंटेंस को कन्वर्ट करते हैं। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम voice की बात करेंगे। तो voice जो है दो टाइप की होती है, एक तो होती है हमारी active voice और एक होती है हमारी passive voice. अब आपको ये नहीं देगा वो कि एक्टिव से पैसिव में बदली है, पैसिव से एक्टिव में बदली है। समटाइम्स सिर्फ इतना लिखा आ जाता है कि चेंज द voice, मतलब आपको पहचानना होता है कि क्या वो सेंटेंस active voice में है तो आपको उसको पैसिव में कन्वर्ट करना होता है, और अगर वो सेंटेंस passive voice में होगा तो आपको उसको एक्टिव में कन्वर्ट करना होता है। ये सारे क्वेश्चंस जो है पर्टिकुलर वो चेंज द voice के फॉर्म में दे देता है और आपको खुद ही पहचान करके इसे सॉल्व करना होता है। तो इसमें हम लोग कुछ बेसिक चीज़ है जो आपको हमेशा के लिए याद रखनी होगी जब भी आप voice को चेंज करते हो। तो जैसे एक्टिव में ही होता है तो पैसिव में हिम हो जाता है, शी का हर हो जाता है, दे का दैम हो जाता है। मतलब जब आप एक्टिव से पैसिव में करोगे तो ही से हिम हो जाएगा, लेकिन जब आप पैसिव से एक्टिव में करोगे तो हिम का ही हो जाएगा। और ये जो है आप बस थोड़ा सा नॉर्मली कन्वर्जन होता है, इसे आप मेमोराइज करके रख लीजिए जिससे कि आप आसानी से इस चीज़ को समझ पाओगे। तो जैसे आई का मी हो जाता है, इट का इट ही रहता है, यू का यू ही रहता है और वी का अस हो जाता है, अस से वी हो जाएगा और वी से अस हो जाएगा। अब हम लोग बात करेंगे सिंपल प्रेजेंट टेंस की। तो सिंपल प्रेजेंट टेंस का जो स्ट्रक्चर होता है, हम लोग जानते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में सब्जेक्ट प्लस वर्ब की first form plus S E S I S plus object होता है, जिसको कि हम लोग पैसिव में कन्वर्ट करेंगे तो ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट से रिप्लेस कर देंगे, उसमें हेल्पिंग वर्ब आएंगी हमारी इज एम आर, और फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म लगेगा। इसमें वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लग रहा था लेकिन अब वर्ब का थर्ड फॉर्म आ जाएगा, फिर उसके साथ में बाय जोड़ेंगे और फिर उसके बाद में लास्ट में हमारा सब्जेक्ट आ जाएगा। बेसिकली जो है हमारा ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट से हमको रिप्लेस करना होता है। जैसे she sees a peacock, so इसका जो है पैसिव हो जाएगा अ पीकॉक, जो कि हमारा ऑब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट से रिप्लेस हो गया, तो अ पीकॉक इज, इज जो है हेल्पिंग वर्ब हो जाएगी हमारी यहाँ से, प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो सीज का सीन हो जाएगा। और फिर उसके बाद में हम लोग को जोड़ना है बाय प्लस सी का जो है हर हो जाएगा, जो कि मैंने आपको पहले ही बेसिक में बताया। चलिए, तो हमारा जो है सी सीज अ पीकॉक का हेल्पिंग वर्ब जो है हमने S E S I S को इज एम आर से रिप्लेस कर दिया, बाकी नॉर्मल हमारा जो सेंटेंस था वही रहेगा और सब्जेक्ट जो है वो ऑब्जेक्ट से रिप्लेस हो जाएगा। तो अब peacock is seen by her, ये हमारी जो है voice इसकी चेंज हो जाएगी। अब अगर आपको मैं, अ, एक सेंटेंस देती हूँ, she draws a painting. तो आप लोग इसको जो है कन्वर्ट करके बताइएगा कि इसका पैसिव क्या होगा। उसके बाद अब हम बात करते हैं, उसके बाद हम बात करते हैं सिंपल पास्ट टेंस की। तो जो सिंपल पास्ट टेंस होता है उसमें होता है सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकेंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, और जो उसकी passive voice होती है उसमें होता है object plus was were plus verb की third form plus by plus subject. ये हमारा स्ट्रक्चर होता है बेसिकली कि हमको कैसे पहचानना होता है। तो देखो, अगर आपको ये स्ट्रक्चर याद है सब सिंपल पास्ट टेंस का कि सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकेंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, तो इससे आप जो है पैसिव इजीली कन्वर्ट कर सकते हो। ये हमारा ऑब्जेक्ट हो गया द स्टोरीज जो हमारा ऑब्जेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में आएगा हमारा वॉज और वर, तो हमारी स्टोरीज है प्लूरल फॉर्म में है तो ये आ जाएगा वर, और फिर आएगा हमारा वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो राइट रोट रिटर्न, ये हमारी थर्ड फॉर्म हो जाएगी written, the stories were written. फिर उसके बाद में बाय लगेगा, रिटर्न बाय ऑथर, ऑथर का जो है हमारा ऑथर ही होगा सब जो हमने सब्जेक्ट यूज़ किया है, तो ये हमारा जो है इसका Change in voice हो जाएगी, जो कि the stories were written by author, ये हमारी जो है इसकी passive voice हो जाएगी। फिर हम एक एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं कि एक एग्जाम्पल सपोज मैं आपको देती हूँ, शी कट एन एप्पल। अब आप लोग को जो है इसकी voice को कन्वर्ट करना है, तो आप लोग ये क्वेश्चन है आपके लिए कि आप इसकी voice को कन्वर्ट करके बताइएगा। इसके बाद हम बात करते हैं सिंपल फ्यूचर टेंस की। तो सिंपल फ्यूचर टेंस कैसा होता है, हमारा active voice जो है उसका सब्जेक्ट प्लस शैल विल और प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ये हमारा जो है सिंपल स्ट्रक्चर होता है सिंपल हमारे फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस का, जिसको कि हम लोग को पैसिव में कन्वर्ट करना होता है। तो पैसिव में इसको भी उसी तरीके से ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट से रिप्लेस करके शैल बी विल बी का हम लोग इस्तेमाल करेंगे, प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेंगे इसमें, और फिर बाय और फिर सब्जेक्ट। यूजुअली जो है बाय और सब्जेक्ट जो है नॉर्मली हर फॉर्म वर्ब की फॉर्म जो है चेंज हो रही है, या फिर जो भी एक्टिव से पैसिव में जब भी हम चेंज कर रहे हैं तो हमारा बाय और सब्जेक्ट जो है वो कॉमनली यूज़ हो रहा है हर इसमें। तो देखो हमारे पास में एग्जाम्पल लिखा है कि एग्जाम्पल दिया I shall write a letter, जो कि हमने देखा कि ये subject plus shall will plus verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, जो कि हमारा एक्टिव है और ये सिंपल फ्यूचर टेंस है। तो हम लोग इसको कन्वर्ट कैसे करेंगे, ऑब्जेक्ट। तो अ लेटर जो है हमारा ऑब्जेक्ट है, तो सबसे पहले हमने ऑब्जेक्ट लिखा, फिर हमारा जो हेल्पिंग वर्ब है उसके साथ में बी लग जाएगा, तो a letter shall be, and then write का जो है थर्ड फॉर्म हो जाएगा हमारा रिटर्न, और फिर बाय और फिर सब्जेक्ट, तो रिटर्न बाय मी। तो ये जो है सिंपल फ्यूचर टेंस हो जाएगा हमारा a letter shall be written by me.
तो ये हमारे तीन बेसिक टेंस हो गए। इसके आगे के टेंस हम लोग जो है आने वाले वीडियोस में देखेंगे। होप सो कि आप जब तक कि अच्छे से प्रिपेयर करिए इन्हें और इन तीन सेंटेंस के जाकर के आप बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स लगाइए ताकि आप लोग जो है सीख सको कि कैसे आप लोग सेंटेंस पहचान कर इसे कन्वर्ट करते हैं।